सो हेलो एवरीवन, मैं अंशुल गुप्ता आप सभी का स्वागत करता हूं criss cross classes में। डिस्कस करने जा रहे हैं भाई हमारी क्लास ट्वेल्थ की पॉलिटिकल साइंस के बारे में। मंडे से सैटरडे रेगुलरली क्लास चल रही है हमारी। टाइमिंग आपको पता चली चुकी होगी भाई, रेगुलरली पाँच बजे क्लासेस चलती है हमारी पॉलिटिकल साइंस की। तो क्लासेस को ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलें। चैप्टर नंबर सिक्स है हमारा, लोकतांत्रिक व्यवस्था का संकट, Part two होने वाला है इस चैप्टर का। पार्ट वन हमने पहले ही अपलोड कर दिया, उसका लिंक ऊपर आई बटन नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डिटेल नोट्स का लिंक हमेशा की तरह नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उन्हें चेकआउट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Detail notes, important question, quizzes और अदर कंटेंट के लिए आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं criss cross classes dot in, या फिर प्ले स्टोर से, गूगल प्ले स्टोर से हमारी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं जो कि criss cross classes के नाम से है, जिसमें आपको सभी कंटेंट, नोट्स वगैरह सब कुछ टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं भाई। लास्ट टाइम पार्ट वन के अंदर हमने क्या क्या डिस्कस किया था कि भाई उन्नीस सौ इकहत्तर के चुनाव के बाद क्या क्या हुआ। जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि जो आपका फिफ्थ चैप्टर है और सिक्स्थ चैप्टर है वो सब इंटर रिलेटेड है, यानी कि इंटरकनेक्टेड है, एक दूसरे से रिलेट करते हैं। तो हमने उन्नीस सौ इकहत्तर के चुनाव तक किसमें पढ़ा था भाई, चौथे चैप्टर में पढ़ा था, वो नहीं सॉरी पांचवें चैप्टर में पढ़ा था वो। अगर आपने अब तक नहीं देखा है तो उसे जरूर देखें, तब इसके बाद ये वाला चैप्टर देखना शुरू करें, फिर पार्ट वन देखें, फिर पार्ट टू, क्योंकि ये दोनों चैप्टर क्या है, इंटरकनेक्टेड है। ठीक है भाई। तो उन्नीस सौ इकहत्तर के चुनाव तक हमने पांचवें चैप्टर में पढ़ लिया था। उसके बाद क्या हुआ, देखिए हमारे देश में आर्थिक संकट, छात्र आंदोलन, नक्सलवादी आंदोलन, रेल हड़ताल और जो सरकार और न्यायपालिका का संघर्ष हुआ था। इसी के साथ साथ आपातकाल के बारे में हमने पढ़ा कि इसकी घोषणा क्यों की गई, इसके दौरान क्या किया गया, इसके परिणाम क्या हुए, इसके प्रति लोगों की राय क्या थी, इसके सबक क्या हुए और इसके बाद क्या हुआ एग्जैक्टली। ठीक है भाई। तो कुछ टॉपिक्स हैं जो अभी भी हम डिस्कस करेंगे कि आपातकाल के बाद या आपातकाल के सबक, बाकी का हम पहले पार्ट में डिस्कस कर चुके हैं तो उसे जरूर देख लेना। शुरू करते हैं भाई फटाफट से। आपातकाल के बाद क्या हुआ, तो देखो उन्नीस सौ सतहत्तर में आपातकाल समाप्त हुआ और देश में चुनावों की घोषणा हुई। भाई जो आपातकाल पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर में लगा था, कब लगा था भाई, उन्नीस सौ पचहत्तर में, उसकी समाप्ति हो गई भाई कब, उन्नीस सौ सतहत्तर में, यानी लगभग दो साल बाद। विपक्षी पार्टियों ने जनता पार्टी बनाई और आपातकाल के समय हुई समस्या और अन्यायों का मुद्दा बनाकर चुनाव लड़ा। तो हमने ये पढ़ा था लास्ट पार्ट में कि भाई किस तरीके से प्रेस पर सेंसरशिप लगवाई गई थी, निवारक नजरबंदी के द्वारा क्या किया गया था, बहुत सारे लोगों को जेल में डलवा दिया गया था। तो इन सब चीजों को देखते हुए आपातकाल के दौर में क्या किया गया भाई, विपक्षी पार्टियों ने, जितनी भी विपक्ष की पार्टियां थी कांग्रेस के अलावा, सबने एक गुट बना लिया, एक गठबंधन बना लिया और उसका नाम क्या दिया भाई, जनता पार्टी। अब आपको याद रखना है कि ये जनता पार्टी और जो भारतीय जनता पार्टी यानी बी जे पी, अभी आप देखते हो दोनों अलग अलग है। भारतीय जनता पार्टी एक पार्टी है, ठीक है भाई, जबकि दूसरी तरफ जो ये थी ये क्या था, गुट था पार्टियों का, यानी इसमें बहुत सारी पार्टियां शामिल थी, लगभग पूरा विपक्ष शामिल था। ठीक है, जनता पार्टी में लगभग सभी विपक्षी पार्टियां शामिल हो गई और इनका नेता कौन बन गए भाई, जयप्रकाश नारायण। जयप्रकाश नारायण यानी जे पी नारायण, आपको याद होगा जे पी नारायण के बारे में बताया था ना भाई, कौन थे ये, जिन्होंने छात्र आंदोलन का नेतृत्व किया था, तो ये इसके क्या बन गए, नेता बन गए। तो भाई आपातकाल के बाद शुरुआत हुई चुनावों की। तो आपातकाल के बाद देश में हुआ हमारा छठा आम चुनाव, यानी जो हमारा सिक्स्थ इलेक्शन था वो आपातकाल के बाद हुआ। ठीक है भाई, पांचवा इलेक्शन उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था, याद होना चाहिए सबको भाई। फर्स्ट हुआ था हमारा कब, उन्नीस सौ बावन में। सेकंड कब हुआ भाई, उन्नीस सौ सत्तावन में। फिर थर्ड कब हुआ, उन्नीस सौ बासठ में। फोर्थ कब हुआ, उन्नीस सौ सड़सठ में। फिफ्थ कब हुआ भाई, उन्नीस सौ इकहत्तर में। और इन चारों यानी इन पांचों के अंदर ही हम कह सकते हैं कि कांग्रेस जीती थी। बस यहाँ पर क्या था, कांग्रेस का विभाजन हो चुका था, तो विभाजित कांग्रेस जीती थी। ये सब याद होना चाहिए आपको। और इसके बाद हुआ हमारा छठा आम चुनाव, कब हुआ भाई, नाइनटीन सेवेंटी सेवन में, उन्नीस सौ सतहत्तर में। तो मार्च उन्नीस सौ सतहत्तर में देश में छठे आम चुनाव हुए। देश की जनता आपातकाल की वजह से कांग्रेस के विरोध में थी और वह चुनावों के परिणाम में साफ साफ दिख रहा था भाई। अब जो हमारे देश की पूरी जनता थी वो कहीं ना कहीं क्या थी भाई, कांग्रेस के विरोध में आ गई थी। यानी कि कांग्रेस ने जिस प्रकार से आपातकाल के दौर में अपनी शक्तियों का गलत प्रयोग किया भाई, लोगों को बंदी बना लिया, निवारक नजरबंदी के तहत जेल में डलवा दिया बड़े बड़े नेताओं को, प्रेस पर सेंसरशिप लगाई, लोगों से उनकी स्वतंत्रता छीन ली, तो इन सब की वजह से भाई कांग्रेस का जो होना था वही हुआ और कांग्रेस क्या हुई, हार गई। अब कांग्रेस लोकसभा का चुनाव हार गई। तो आजादी के बाद पहली बार कांग्रेस लोकसभा का चुनाव हार गई और केंद्र में सरकार नहीं बना पाई। इसे सिर्फ एक सौ चौवन सीटें मिली। कितनी मिली भाई, एक सौ चौवन सीटें। तो फिर जीता कौन, जीती जनता पार्टी। ठीक है भाई, जनता पार्टी ने क्या किया, वहीं दूसरी तरफ जनता पार्टी को उसके सहयोगियों के साथ तीन सौ तीस सीटें मिल गई और अकेले जनता पार्टी को ही दो सौ पचानवे सीटें मिल गई। ठीक है भाई, क्योंकि उत्तर भारत में आपातकाल का ज्यादा प्रभाव था, इसीलिए कांग्रेस को उत्तर भारत में लगभग ना के बराबर सीटें मिली और इस तरीके से कांग्रेस क्या कर पाई भाई, लोकसभा में सरकार नहीं बना पाई, पहली बार केंद्र में सरकार नहीं बना पाई। ठीक है भाई, और कांग्रेस की हालत इतनी खराब हुई कि इंदिरा गांधी जो उनकी सबसे लोकप्रिय नेता थी भाई, वो खुद रायबरेली से चुनाव हार गई। तो इतनी ज्यादा हालत खराब हो गई। और इस तरह आजादी के बाद पहली बार ऐसा हुआ, पांच आम चुनावों में कभी ऐसा नहीं हुआ था, बट पहली बार ऐसा हुआ कि भाई कांग्रेस लोकसभा में सरकार नहीं बना पाई। ठीक है भाई, तो आगे देखते हैं क्या हुआ। तो इसके बाद बनी भाई जनता पार्टी की सरकार। तो उन्नीस सौ सतहत्तर में चुनाव जीतने के बाद जनता पार्टी ने केंद्र में सरकार बनाई। मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री बने, चरण सिंह और जगजीवन राम को क्या किया गया भाई, उप प्रधानमंत्री बनाया गया। यहाँ पर उप नहीं लिखा है तो उप प्रधानमंत्री बनाया गया। इसने काम क्या किया भाई, देखो सबसे पहला तो जनता पार्टी की सरकार के कार्य क्या थे, इन्होंने शाह आयोग को स्थापित किया। तो आपातकाल की जांच के लिए, यानी आपातकाल के दौरान में एग्जैक्टली हुआ क्या था ये जानने के लिए इन्होंने एक शाह आयोग बना दिया, ताकि जो कांग्रेस ने गलत काम किए थे वो सब क्या हो सके, सामने आ सके। ठीक है भाई, तो उन्नीस सौ सतहत्तर में चुनाव जीतने के तुरंत बाद जनता पार्टी की सरकार ने शाह आयोग का गठन किया। इसका अध्यक्ष जेसी शाह को बनाया गया, ये नाम याद रखना भाई, जेसी शाह को इसका क्या बनाया गया भाई, अध्यक्ष बनाया गया, और इसीलिए इसे शाह आयोग कहते हैं। ये कौन थे भाई, ये सर्वोच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश थे। ठीक है भाई, ये सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश थे। इसके बाद क्या हुआ भाई, इसके बाद बनी जनता पार्टी की सरकार। और क्या किया इन्होंने, ठीक है भाई, तो ये जो ये बनाया गया था शाह आयोग बनाया गया था, ये याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। शाह आयोग जो बनाया गया था इसका काम था आपातकाल के समय जो कार्य हुए थे उनका अवलोकन करना, यानी उनके बारे में देखना। शाह आयोग ने सभी घटनाओं की जांच की, यानी जो जो किसके दौरान, आपातकाल के दौरान हुए थे, हजारों गवाहों के बयान लिए और एक रिपोर्ट पेश की। उन्होंने उस रिपोर्ट के अंदर क्या लिखा भाई, उन्होंने लिखा कि भाई जो आपातकाल लगाए जाने का निर्णय था ना वो केवल प्रधानमंत्री का था, इसके लिए किसी से भी कोई सलाह नहीं ली गई और ये गलत था। यानी इंदिरा गांधी, मैंने आपको बताई थी ना स्टोरी कि भाई इंदिरा गांधी गई राष्ट्रपति के पास, उन्होंने बोला कि भाई आपातकाल लगा दो क्योंकि स्थिति खराब हो रही है, और राष्ट्रपति ने क्या किया, आपातकाल लगा दिया। तो यही कहा गया कि आपातकाल लगाए जाने का जो निर्णय था वो सिर्फ प्रधानमंत्री का था, किसी ने इसके लिए क्या नहीं किया था भाई, किसी ने भी कहा नहीं था कि आपातकाल लगाया जाना चाहिए, चाहे वो कोई मंत्री हो या फिर हमारा गृह मंत्रालय हो, किसी ने ऐसा नहीं कहा था कि अंदरूनी गड़बड़ी और आपातकाल लगाया जाना चाहिए। इसी के साथ साथ आपातकाल लगाए जाने के तुरंत बाद समाचार पत्रों के कार्यालयों की बिजली काट दी, जो पूरी तरह से गलत था भाई। समाचार पत्रों के जो कार्यालय थे उनकी क्या की गई भाई, बिजली काट दी गई, जो कि पूरी तरह से क्या था, गलत था। क्यों गलत था भाई? क्योंकि समाचार पत्र क्या थे, मीडिया के थे, प्रेस के अंदर आती थी, तो प्रेस पर सेंसरशिप लगाई गई। तो यही देखते हुए क्या किया गया भाई, उनकी बिजली काट दी गई, जो पूरी तरह से गलत था। ठीक है भाई, उनको नियम बताए जा सकते थे, उसके बाद ये किया जा सकता था। साथ ही साथ जितने भी विपक्षी नेता थे उन सबकी गिरफ्तारी प्रधानमंत्री के कहने पर की गई। मैंने आपको बताया था बड़े बड़े विपक्षी नेताओं को निवारक नजरबंदी के तहत क्या किया गया भाई, गिरफ्तार कर लिया। अब निवारक नजरबंदी क्या होती है? निवारक नजरबंदी का मतलब है कि किसी व्यक्ति को इसीलिए गिरफ्तार कर लेना क्योंकि वो भविष्य में जाकर क्या कर सकता है भाई, समस्या पैदा कर सकता है। तो ये अनुमान होने पर कि वो क्या कर सकता है, भविष्य में समस्या पैदा कर सकता है, किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कर लेना क्या कहलाता है भाई, निवारक नजरबंदी कहलाता है। तो इस तरीके से प्रधानमंत्री यानी कि इंदिरा गांधी के कहने पर बहुत सारे लोगों को क्या कर लिया गया, गिरफ्तार कर लिया गया। मीसा का गलत प्रयोग किया गया। ठीक है भाई, मीसा क्या होता है? मीसा की फुल फॉर्म है maintenance of internal security act. क्या है भाई? Maintenance of internal security act. तो maintenance of internal security act क्या होती है? बेसिकली इस बारे में था कि अंदरूनी सुरक्षा को बनाए रखने के लिए किसी भी व्यक्ति को क्या करना, जेल में डाल देना। तो ऐसा कहकर कि भाई इस व्यक्ति से हमारे देश की अंदरूनी सुरक्षा को क्या है, खतरा है, तो इस वजह से उसे जेल में डाल देना। जैसे रासुका होता है भाई, राष्ट्रीय सुरक्षा कानून, सेम उसी तरीके से लगभग क्या था हमारा मीसा था। तो इसके द्वारा भी बहुत सारे लोगों को क्या किया गया, जेल में डाल दिया गया। ठीक है, कुछ लोग जैसे कि संजय गांधी, जो कि किसी सरकारी पद पर भी नहीं थे। संजय गांधी कौन थे भाई? इंदिरा गांधी के बेटे थे। इंदिरा गांधी के दो बेटे थे, संजय गांधी और राजीव गांधी। ठीक है भाई, तो जो संजय गांधी थे वो किसी सरकारी पद पर भी नहीं थे, फिर भी उन्होंने सरकारी कामकाज को प्रभावित किया और अपने अनुसार काम करवाया, जबकि उनका कोई ये हक नहीं बनता था, क्योंकि वो किसी पद पर तो थे नहीं, ना वो कोई नेता थे और ना ही कोई कर्मचारी। ठीक है, फिर भी उन्होंने अपना क्योंकि उनकी माताजी क्या थी, प्रधानमंत्री थी, तो अपनी माताजी के प्रधानमंत्री होने का गलत फायदा उठाया और हर चीज को प्रभावित किया। इसी के साथ साथ यानी हमने देख लिया आपातकाल में क्या क्या गलत हुआ, इसी के साथ साथ जनता पार्टी की सरकार ने मंडल आयोग का गठन किया था। तो आपको याद रखना है इन्होंने दो आयोग बनाए थे, शाह आयोग किसके लिए भाई, आपातकाल के लिए, और उसी के साथ साथ मंडल आयोग। मंडल आयोग किस लिए बनाया गया था? देखो मंडल आयोग उन्नीस सौ सतहत्तर के समय का जो एक बड़ा मुद्दा था वो था पिछड़े वर्ग के लोगों का विकास करना, ठीक है भाई, और इसके लिए मंडल आयोग को बनाया गया था। पिछड़ा वर्ग क्या होता है? देखो हमारे संविधान के अंदर मुख्य रूप से दो लोग दो वर्गों को पहचाना गया था। पहला कौन सा, एस टी, और दूसरा एस सी, यानी एस सी एस टी के आरक्षण के लिए कहा गया था। एस सी यानी कि हमारी स्केड्यूल कास्ट जो होती है, अनुसूचित जाति, ठीक है भाई, और एस टी कौन सी होती है, स्केड्यूल ट्राइब्स यानी कि अनुसूचित जनजाति, ठीक है। पर देश में ऐसा तो था नहीं कि जो एस सी या एस टी है सिर्फ वही गरीब है, है ना भाई, कुछ जनरल के लोग भी ऐसे थे जो कि किसी कैटेगरी में नहीं आते थे पर वो भी गरीब थे, तो उनका क्या किया जाए। तो इसी चीज को देखते हुए पिछड़ा वर्ग आयोग बनाया गया था कि भाई इसके मुखिया कौन थे, देखो बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल थे, और इनका कार्य क्या था, इनका कार्य था ऐसी पिछड़ी जातियों को पहचानना जो कि क्या है, आर्थिक सामाजिक रूप से क्या है, पिछड़ी हुई है, और उनका विकास करने के क्या करना भाई, तरीके बताना। तो बेसिकली वो लोग जो एस सी या एस टी में नहीं आते उन लोगों का भी अगर विकास करना जरूरी है, उनकी भी हालत खराब है, तो उनके लिए एक अलग से वर्ग बनाना। तो तभी से शुरुआत हुई थी किसकी भाई, ओ बी सी की, ठीक है भाई, अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि अदर बैकवर्ड कास्ट, ठीक है, या अदर बैकवर्ड क्लास भी बोलते हैं, ठीक है। अब ये दो काम हमें समझ आ गए कि भाई एक तो शाह आयोग बनाया आपातकाल के लिए और दूसरा बनाया हमारा मंडल आयोग किसके लिए, अनुसूचित जाति और जनजाति तो होती थी, तो पिछड़ा वर्ग का गठन करने के लिए, पिछड़े वर्ग के अंदर उपस्थित जातियों की पहचान करने के लिए क्या बनाया भाई, मंडल आयोग बनाया। यहां तक हमें समझ आ गया। अब बात करते हैं इनकी सरकार की स्थिति क्या थी। देखो अब जनता पार्टी की सरकार बन तो गई, ठीक है, पर समस्याएं अभी भी थी। समस्याएं क्यों थी? क्योंकि देखो विचारधाराएं समान ना होने के कारण समस्याएं बनी रही और सरकार ठीक से काम नहीं कर सकी। अब सरकार तो बन गई पर उनके अंदर जो अलग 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 गुट शामिल थे उन सबकी विचारधाराएं अलग अलग थी। अब इतनी सारी पार्टियों ने मिलकर सरकार तो बना ली, ठीक है, पर ये ठीक से काम नहीं कर सकी और अट्ठारह महीने तक शासन करने के बाद मोरारजी देसाई की सरकार क्या हो गया भाई, गिर गई। फिर कांग्रेस के समर्थन से सरकार बनी और चरण सिंह प्रधानमंत्री बने। तो बेसिकली यहाँ पर हुआ क्या था कि भाई इंदिरा गांधी ने बड़ी चालाकी से चरण सिंह को क्या किया भाई, लालच दिया कि तुम इनकी सरकार को गिरा दो और हम क्या करेंगे, तुम्हें समर्थन देंगे, ठीक है, समर्थन देकर तुम अपनी सरकार बना लेना। और चरण सिंह की क्या बन गई, सरकार बन गई, वो प्रधानमंत्री बने। पर यहाँ पर कांग्रेस ने खेल कर दिया, कांग्रेस ने चार महीने बाद अपना समर्थन वापस ले लिया और ये सरकार भी गिर गई। तो ना तो वो जनता पार्टी के रहे ना ही कांग्रेस के रहे, और चरण सिंह सिर्फ चार महीने के लिए प्रधानमंत्री बन पाए। और क्योंकि सरकार गिर गई थी तो मतलब चुनाव होने थे, तो उसके बाद फिर हुए नाइनटीन एटी के चुनाव। भाई ये हमारे देश के सातवें आम चुनाव थे, रट लो एकदम। पहला उन्नीस सौ बावन, दूसरा सत्तावन, तीसरा बासठ, चौथा सड़सठ, ठीक है भाई, पांच पांच साल बाद। उसके बाद उन्नीस सौ इकहत्तर में पांचवा, ठीक है भाई, उन्नीस सौ सतहत्तर में छठा और उन्नीस सौ अस्सी में सातवां आम चुनाव हुआ। अब सातवें आम चुनाव हुए भाई देश में, उन्नीस सौ अस्सी में सातवें आम चुनाव हुए। इस बार जनता पार्टी की सरकार बुरी तरह से हार गई, ठीक है भाई। इस बार फिर से कांग्रेस की वापसी हुई और कांग्रेस कितनी तीन सौ तिरपन सीटें जीतकर सत्ता में वापस आ गई और फिर से केंद्र में उसने सरकार बनाई और इंदिरा गांधी वापस प्रधानमंत्री बन गई। तो कहानी को समझो, देखो उन्नीस सौ इकहत्तर में इंदिरा गांधी आई एकदम जोर शोर से, बांग्लादेश का युद्ध जीता भाई, समाजवादी नीति अपनाई और देश के विकास का वादा करके गरीबी हटाओ का नारा देकर इंदिरा गांधी आ गई। उसके बाद उन्होंने लोगों को क्या दिया, आपातकाल दिया और आपातकाल में उन लोगों के साथ क्या हुआ, अत्याचार हुआ। तो लोगों ने क्या किया, उन्नीस सौ सतहत्तर में इंदिरा गांधी को हटा दिया। अब कौन आ गई, जनता पार्टी आ गई। पर जनता पार्टी सरकार उतने अच्छे से काम ही नहीं कर पाई। हमने देखा दो आयोग बनाए, कुछ काम किए, पर उसके बाद क्योंकि आपसी मतभेद थे तो भाई वो सरकार गिर गई और फिर से उन्नीस सौ अस्सी में चुनाव हुए। अब लोगों को लगा कि भाई क्या कर सकते हैं, जनता पार्टी तो सरकार चला नहीं पाएगी और अल्टीमेटली फिर से वापस कौन आ गई, इंदिरा गांधी आ गई, ठीक है भाई। तो इंदिरा गांधी ने फिर से क्या की, वापसी की। तो आप देख सकते हैं कि इंदिरा गांधी की जो जर्नी थी वो कितनी उतार चढ़ाव से भरी हुई थी कि पहले उन्नीस सौ सड़सठ में जब वो शामिल हुई तो उनके गुट के लोग ही उनके खिलाफ थे, सिंडिकेट वगैरह। उन्नीस सौ उनहत्तर में उन्हें उनकी पार्टी से ही निकाल दिया तो उन्होंने अलग से पार्टी बनाई। उसके बाद उन्नीस सौ इकहत्तर में वो जीती तो उन्नीस सौ सतहत्तर में हार गई और फिर उन्नीस सौ अस्सी में उन्होंने जोर शोर से वापसी की। इसके बाद क्या हुआ भाई, इस तरीके से यहाँ पर हमारा सातवां आम चुनाव क्या हुआ, संपन्न हुआ। सातवें आम चुनाव तक हमें पढ़ना था। सातवें आम चुनाव तक की स्टोरी आपको यहाँ तक क्लियर होनी चाहिए कि क्या हुआ, कैसे हुआ, कब हुआ, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। यहाँ पर जो हमारे चुनाव थे उनका टॉपिक खत्म हो जाता है। अब बात आती है कि भाई आपातकाल लगा था देश के अंदर, ठीक है भाई, तो आपातकाल के सबक क्या रहे, हमने आखिर आपातकाल से सीखा क्या। इतने लंबे दौर के अंदर आपातकाल लगा रहा हमारे देश में, तो हमने आपातकाल से सीखा क्या। तो देखो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, बहुत बार क्वेश्चंस में पूछा गया है कि हमारे देश ने आपातकाल से सीखा क्या। तो देखो, देश में आपातकाल लागू किए जाने और सरकार द्वारा अपनी शक्ति का गलत प्रयोग किए जाने के बाद देश में लोकतंत्र बना रहा और चुनावी व्यवस्था सामान्य रही। इससे एक बात तो साफ हो गई कि भारत में लोकतंत्र को हटाना इतना आसान नहीं है। यानी देखो, देश में जो सरकार थी उसने क्या किया, आपातकाल भी लगा दिया, अपनी शक्तियों का गलत प्रयोग भी किया, पर फिर भी कहीं ना कहीं लोकतंत्र बना रहा। ऐसा नहीं हुआ कि अन्य देशों की तरह सैन्य शासन आ गया हो, ठीक है, या लोकतांत्रिक व्यवस्था हट गई हो, किसी जो राजा था या जो मान लो वहां का प्रधानमंत्री था उसने सत्ता पर कब्जा कर ला कर लिया हो, ऐसा तो कुछ नहीं हुआ, ठीक है भाई। क्या हुआ, लोकतंत्र हटाना इतना आसान नहीं है, यानी कि भारत में लोकतंत्र बना रहा और व्यवस्था सामान्य रही। आपातकाल के दौरान न्यायपालिका लोगों के अधिकारों की रक्षा नहीं कर पाई, क्योंकि आपको पता है कि आपातकाल में सभी शक्तियां सरकार के पास चली जाती है और जो स्वतंत्रता का अधिकार वगैरह है वो सब क्या हो जाते हैं, स्थगित हो जाते हैं, ठीक है। तो इस वजह से न्यायपालिका भी लोगों के अधिकारों की रक्षा नहीं कर पाई। इस वजह से आपातकाल के बाद न्यायपालिका जनता के अधिकारों को लेकर और ज्यादा क्या हो गई, गंभीर हो गई। साथ ही साथ आपातकाल के दौरान लोगों ने उनके कई जरूरी अधिकार छीन लिए गए, यानी लोगों से उनके कई जरूरी अधिकार छीन लिए। इस वजह से आपातकाल के बाद लोगों को भी अपने अधिकारों के प्रति क्या हुआ, जरूरत का एहसास हुआ। उन्हें भी इस बात का एहसास हुआ कि भाई उनके लिए उनके अधिकार कितने ज्यादा जरूरी है। और ये संगठन गलत लिखा है भाई, ये संगठन ये वाला है, ठीक है भाई। और उसके बाद देश में अधिकारों की रक्षा के लिए, मानव अधिकारों की रक्षा के लिए कई संगठन भी बने। इसी के साथ साथ अगर हम देखें तो संविधान में संशोधन करके आपातकाल के प्रावधान में आंतरिक अशांति शब्द को हटाकर सशस्त्र विद्रोह को जोड़ा गया। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था, देखो इसे अच्छे से समझना कि जब हमारे देश में आपातकाल लगाया गया था, ठीक है भाई, तो आपातकाल लगाने के लिए हमारे संविधान में एक शब्द लिखा था आंतरिक अशांति, यानी जब देश में क्या हो, आंतरिक अशांति हो, तो क्या किया जा सकता है, आपातकाल लगाया जा सकता है। पर आंतरिक अशांति होती क्या है, इसकी कोई डेफिनेशन नहीं है। तो इसी वजह से इस शब्द को वहां से हटा दिया गया और उसकी जगह पर लिख दिया गया क्या, सशस्त्र विद्रोह। क्या लिखा गया भाई, सशस्त्र विद्रोह। तो अब सिर्फ तभी आपातकाल लगाया जा सकता है जब देश में क्या हो, सशस्त्र विद्रोह, यानी कि हथियारों के साथ कोई देश का हिस्सा क्या कर दे, विद्रोह कर दे देश के खिलाफ, तभी आंतरिक आपातकाल लगाया जा सकता है, तभी संविधान के उस अनुच्छेद को लागू किया जा सकता है। तो इस तरीके से संविधान में भी सुधार किया गया और आंतरिक अशांति शब्द को हटाकर सशस्त्र विद्रोह को जोड़ा गया। उसी के साथ साथ आपातकाल लगाने के लिए मंत्री परिषद और राष्ट्रपति को लिखित में देना जरूरी कर दिया गया, यानी देश में आपातकाल सिर्फ तब लगाया जा सकता है जब मंत्री परिषद सरकार को आपातकाल लगाने के लिए लिख के दे। तो हमने देखा था कि भाई इंदिरा गांधी गई और उन्होंने राष्ट्रपति से बोला कि भाई आपातकाल लगा दो, आपातकाल लगा दिया। तो ये समस्या थी कि प्रधानमंत्री इस तरीके से तो अपने अनुसार कभी भी ऐसा करवा सकता है, तो इस वजह से इसे बदला गया और सुधार किया गया। क्या सुधार किया गया कि भाई अब आपातकाल सिर्फ तभी लगाया जा सकता है जब मंत्री परिषद, यानी जितने भी मंत्री होते हैं उनकी जो परिषद होती है वो सरकार को या राष्ट्रपति को लिखकर दे कि भाई आपातकाल लगाया जाना जरूरी है, तभी हमारे देश में क्या किया जा सकता है, आपातकाल लगाया जा सकता है। अब कोई प्रधानमंत्री सीधा चलकर जाकर ये नहीं बोल सकता कि भाई देश में आपातकाल लगा दो भाई। तो I hope कि एवरीथिंग is clear भाई, Part one. और साथ ही साथ फिफ्थ चैप्टर जरूर देखना, तभी चीजें अच्छे से क्लियर होंगी। सात आम चुनावों के बारे में बात कर ली है, इसके बाद हमारे दो चैप्टर हैं, आठवां आठवां नहीं सॉरी सातवां और आठवां, जिसके अंदर हम चुनावों के बारे में कम बात करेंगे, अलग मुद्दों के बारे में ज्यादा बात करेंगे। और फिर उसके बाद आठवें चुनाव से हम पढ़ेंगे अपने नौवें चैप्टर में, ठीक है भाई, जो नाइन चैप्टर है आपका उसके अंदर। तो I hope कि सबको क्लियर होगा भाई। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो फटाफट से, पर्सनल इंटरेक्शन, डाउट क्लियर करने के लिए, नई नई अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कर लो चैनल को भाई ऐसी बहुत सारी वीडियोस के लिए। और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। और उसी के साथ साथ आप हमारी एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हो प्ले स्टोर से, ठीक है भाई, जिसके ऊपर आपको सभी कंटेंट एक ही जगह पर एक ही साथ मिल जाएगा, with board wise, class wise syllabus, Hindi English medium दोनों के अंदर टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो जाकर उसे क्या करें, जल्दी से डाउनलोड करें, प्ले स्टोर पर जाकर criss cross classes लिखें, या फिर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगा, वहां से भी आप डायरेक्टली एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। So thank you very much everyone for joining the session, thanks a lot.